हाय फ्रेंड्स, Online Study में आपका स्वागत है। आज हम लोग इंडियन इकोनॉमी का पार्ट फोर डिस्कस करने जा रहे हैं और इंडियन इकोनॉमी का पार्ट वन से लेकर पार्ट थर्ड तक आप जब प्लेलिस्ट में जाएंगे, चैनल्स के प्लेलिस्ट में, वहाँ पर जो है हम लोगों ने बनाया हुआ अलग से general awareness GK GS SSC ये फोल्डर बना हुआ, उस पर आप क्लिक कीजिएगा तो आपको सारा वीडियो वहाँ पर जितने भी जीके का वीडियो है, जीके जीएस का सब मिल जाएगा। तो उसमें आप पार्ट वन से लेकर पार्ट थर्ड तक देख सकते हैं सारे वीडियो को। और उसी इंडियन इकोनॉमी सीरीज में ये मेरा पार्ट फोर है, लेक्चर है, ये हिंदी में रहेगा आपके लिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हिंदी में भी डिमांड कर रहे थे लेक्चर सर बनाइए हिंदी में। तो स्टार्ट करते हैं। पूर्ण रूप से पहला भारतीय बैंक कौन है? तो पूर्ण रूप से पूरा फुल्ली मतलब पहला इंडियन बैंक कौन था? तो ये था पंजाब नेशनल बैंक। और जानते हैं कि पंजाब नेशनल बैंक का जो आ, मतलब स्टार्टिंग किए थे वो किए थे लाला लाजपत राय ने। तो लाला लाजपत राय ये जो फाउंडर थे पंजाब नेशनल बैंक का, तो ये पूर्ण रूप से पहला भारतीय बैंक है पीएनबी। भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? तो ये भारत का केंद्रीय बैंक है reserve bank of India, RBI जिसको कहते हैं। बैंकों का बैंक भी कहा जाता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का बहुत सारा काम है, जैसे कोई मॉनेटरी पॉलिसी है जो इंडिया का, वो सारे को भी control reserve bank of India करता है। रेपो रेट कितना बढ़ा रखना है, कितना कट करना है, किस तरह से इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है, किस तरह से डिफ्लेशन को कंट्रोल करना है, ये सारा काम जो है इसके पास बहुत सारे टूल्स हैं भारतीय रिजर्व बैंक के पास। उन सारे टूल्स का इस्तेमाल करके मार्केट को कंट्रोल करता है, ओपन मार्केट ऑपरेशन को भी कंट्रोल करता है। ये सारे चीज़ जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के ही हाल है। इसको शॉर्ट में बोलते हैं आरबीआई। अभी चल देख, अभी जान रहे हैं कि देश में जो है डीमोनेटाइजेशन चल रहा है, तो उसमें करेंसी को बदला गया है आ, देश में। तो जो पुराना पाँच सौ रुपये का नोट था उसको आ, मतलब बदला गया, उसको बंद किया गया। फिर पुराना जो एक हज़ार रुपये का नोट था उसको बंद करके नया जो है फाइव हंड्रेड का नोट चला गया, दो हज़ार रुपये का नोट चला गया। बैंक में एटीएम से निकालने की लिमिट बढ़ाई जाती है, घटाई जाती है। इस तरह का चीज़ जो है, ये सारा चीज़ जो ऑपरेशन कर रहा है ये भारत, ये जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही कर रहा है, क्योंकि भारत का जो केंद्रीय बैंक है ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। जब भी भारत सरकार को कभी लोन लेना होता है तो उस टाइम भी वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास ही जाना जाता है। तो इससे बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आते हैं, इसलिए मैंने इसको आपके साथ डिटेल से डिस्कस कर दिया। फिर नेक्स्ट चलते हैं, देश के चौदह बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ, नेशनलाइज कब कर दिया गया देश के चौदह बड़े बैंकों को? तो ये किया गया था उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में देश के चौदह बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था।
फिर है छह अन्य बैंकों का एक साथ राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? छह और जो बैंक का राष्ट्रीयकरण हुआ वो एक साथ कब किया गया था? तो वो किया गया था अप्रैल 1980 में। तो आपको ये याद रखना है कि जब स्टार्टिंग में जो चौदह बड़े बैंक का राष्ट्रीयकरण हुआ था वो कब हुआ था? 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। उसके बाद जो है छह अन्य बड़े बैंकों का एक साथ नेशनलाइज कब कर दिया गया, राष्ट्रीयकरण कब कर दिया गया? तो ये किया गया था अप्रैल 1980 ईस्वी में। वर्तमान में राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या कितनी है? तो ये मतलब अभी उन्नीस दिखा रहा है इसमें, हालाँकि ये घट घटती बढ़ती रहती है। तो ये है वर्तमान में जो राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या उन्नीस है। अगर इसमें कुछ घटेगा बढ़ेगा तो वो हमेशा जो आरबीआई जो है किसी का मतलब मतलब वो नेशनलाइज बैंक से भी हटा सकती है, फिर ऐड करती है, सारा काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का है। तो ये अभी राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या उन्नीस है। सर्वाधिक शुद्ध लाभ अर्जित करने वाला सार्वजनिक क्षेत्र बैंक कौन है? सर्वाधिक शुद्ध लाभ अर्जित करने वाला सार्वजनिक क्षेत्र का पब्लिक सेक्टर का जो बैंक है वो है भारतीय state bank, state bank of India. ये जो है एसबीआई, ये सर्वाधिक शुद्ध लाभ अर्जित करने वाला सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है। फिर है वरिष्ठों के लिए स्वास्थ्य बीमा योजना का आरंभ कब किया गया था? तो वरिष्ठों के लिए जो स्वास्थ्य बीमा योजना का आरंभ जो है ये 14 जुलाई 2003 को किया था। 14 जुलाई 2003 ईस्वी में वरिष्ठों के लिए स्वास्थ्य बीमा योजना का प्रारंभ किया गया था। फिर है कपाट। कपाट का मुख्यालय कहाँ है? तो ये कपाट का मुख्यालय है नई दिल्ली में। नई दिल्ली में कपाट का C A P R T कपाट का मुख्यालय नई दिल्ली में है। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका mission C N R L M, इसका जो है शॉर्ट फॉर्म में इसको बोल रहे हैं C N R L M, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। ये कब शुरू किया गया? तो ये है जून 2011 में, जून 2011 में। फिर है हरियाली परियोजना का प्रारंभ कब हुआ था? तो हरियाली परियोजना का प्रारंभ जो है 27 जनवरी 2003 को हुआ था। तो आपको ये कैसे याद रखना है? चौदह जुलाई 2003 को वरिष्ठों के लिए स्वास्थ्य बीमा योजना का प्रारंभ किया गया था। फिर 27 जनवरी 2003 को ही हरियाली परियोजना का प्रारंभ हुआ था। और राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन जून 2011 में हुआ था। अप्रैल 1980 में छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। और भारत में राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या कितनी है? उन्नीस है। सबसे शुद्ध लाभ अर्जित करने वाला बैंक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। कपाट का मुख्यालय कहाँ है? कपाट का मुख्यालय है नई दिल्ली में। तो इस तरह से आपको याद करना है।
ग्रामीण आवास, इंदिरा आवास योजना आरंभ वर्ष कब है? तो आपको बता दें जो ग्रामीण में जो लोग रहते थे उसके लिए इंदिरा आवास योजना, और जो लोग शहर में रहते थे उसके लिए घर के लिए जो योजना चलाया गया था वो राजीव आवास योजना था। मतलब राजीव गांधी पूर्व प्रधानमंत्री के नाम पे था राजीव आवास योजना। ये इंदिरा गांधी भी पूर्व प्रधानमंत्री है, तो इंदिरा आवास योजना। तो ग्रामीण आवास इंदिरा आवास योजना आरंभ कब हुआ था? तो ये 1999 से लेकर 2000 ईस्वी के बीच में ये इंदिरा आवास योजना का आरंभ हुआ था। फिर है प्रधानमंत्री सड़क योजना का आरंभ कब हुआ था? तो ये योजना को आपका आरंभ का तिथि पूछा जाता है आपसे एग्जाम में, तो इसलिए आप इसको अच्छे से देखिएगा। तो प्रधानमंत्री सड़क योजना का आरंभ दिसंबर 2000 में हुआ था, प्रधानमंत्री सड़क योजना का दिसंबर 2000 में। फिर है वाल्मीकि अंबेडकर आवास योजना का आरंभ कब हुआ था? वाल्मीकि अंबेडकर आवास योजना ये दलितों के लिए, पिछड़ों के लिए वाल्मीकि अंबेडकर आवास योजना आरंभ हुआ था दिसंबर 2001 में, दिसंबर 2001 में। प्रधानमंत्री जनधन योजना, आप लोग जानते हैं प्रधानमंत्री जनधन योजना जो है एक गिनीज वर्ल्ड का मतलब एक प्रकार रिकॉर्ड बना है कि इतने सारे लोगों ने इस योजना के तहत बहुत सारे लाभ उठाए, उन्होंने खाता बैंक में खाता खुलवाया सारे बैंकों में जो नेशनलाइज बैंक थे। प्रधानमंत्री जनधन योजना ये 28 अगस्त 2014 को आरंभ हुआ था, प्रधानमंत्री जनधन योजना 28 अगस्त 2014 को। फिर है स्वच्छ भारत अभियान कब चलाया गया था? तो ये स्वच्छ भारत अभियान भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये स्वच्छ भारत अभियान जो चलाया गया था ये गांधी जयंती के दिन आरंभ हुआ था। स्वच्छ भारत अभियान बापू के जन्मतिथि के दिन 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत अभियान चलाया गया था। इसमें जो है इसका मिशन था कि इंडिया को फ्री करना है पूरी तरह से, ये जो जितने भी डस्ट है, कूड़ा कचरा है चारों तरफ फैला, उससे पूरी तरह साफ सफाई अभियान चलाना है। 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत अभियान चलाया गया था। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का प्रारंभ कब किया गया था? प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का प्रारंभ 9 मई 2015 को, 9 मई 2015 को। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का प्रारंभ कब किया गया था? तो 9 मई 2015 को। देखिए 9 मई को दो योजना का आरंभ हुआ, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, ये दोनों का प्रारंभ जो है 9 मई 2015 को हुआ है। फिर है मौद्रीकरण योजना का प्रारंभ कब हुआ था? ये 5 नवंबर 2015 को। फिर है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का आरंभ, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का प्रारंभ कब हुआ था? ये हुआ था 2 जुलाई 2015 को।
फिर है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का कब प्रारंभ किया गया था? तो ये 21 मार्च 2015 को। देखें, देखिए मतलब जब से नई गवर्नमेंट बनी है तब से बहुत सारी योजनाओं का आरंभ हुआ और ये सारी योजना जो है आपकी एग्जामिनेशन में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। बहुत बार इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना कब आरंभ किया गया, किसने आरंभ किया, कहाँ पर ये योजना का लॉन्च किया गया, इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में बनते हैं। इसलिए मैंने जो है जो भी अभी रिसेंट में भी जो योजना हुआ है जो इंपॉर्टेंट है उसको मैंने इस लेक्चर में कवर किया। स्वच्छ भारत आपको फिर से रिवाइज कराते हैं। स्वच्छ भारत अभियान जो है 2 अक्टूबर 2014 को चालू किया गया था, चलाया गया था। ये जो है बापू के जन्मतिथि पर स्टार्ट किया गया था स्वच्छ भारत अभियान। फिर है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना 9 मई 2015 को, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना 9 मई 2015 को, फिर मौद्रीकरण योजना का प्रारंभ 5 नवंबर 2015 को, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का आरंभ 2 जुलाई 2015 को, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का आरंभ 21 मार्च 2015 को, प्रधानमंत्री सड़क योजना का दिसंबर 2000 में, वाल्मीकि अंबेडकर आवास योजना का आरंभ दिसंबर 2001 में, तो प्रधानमंत्री जन धन योजना का आरंभ 28 अगस्त 2014 को। तो इस तरह से काफ़ी इंपॉर्टेंट सारी योजनाएं हैं। इसको ये जो है इंडियन, इंडियन इकोनॉमी का पार्ट है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और Online Study चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह हम जो है और बहुत सारे आ, इंडियन इकोनॉमी से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो, अच्छा अच्छा वीडियो लाएंगे आपके लिए। और general awareness का एक जो है हम सोच रहे हैं कि पूरा कंप्लीट सेट जो है आपको एक करके दिखाते हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन में पूछा गया है प्री-, प्रीवियस ईयर में, वो जो है हम आगे के लेक्चर में लाएंगे। Thank you so much friend for watching this video. Thank you, thank you so much.